Welcome everyone, मैं हूँ प्रतीक्षा। गाइस, ये कहानी है एक ऐसी कैस्टर की जिसे अच्छाई और बुराई में से किसी एक को चुनना था, लेकिन उसी कैस्टर पे एक ऐसा कर्ज है जिसकी वजह से पीढ़ी दर पीढ़ी आने वाली हर एक कैस्टर के ऊपर वही कर्ज चलता हुआ आ रहा है। कर्ज को तोड़ने के लिए इस कैस्टर को अपने से किसी ऐसे को दूर करना है जिससे वो सबसे ज्यादा प्यार करती है। तो चलिए फिर बिना प्रतीक्षा कराए आज मैं आप सभी लोगों को ऐसे एक मैजिकल पावर वाले विच जिसे कैस्टर कहा जाता है उससे मिलवाती हूँ। मूवी की स्टार्टिंग में हमें ईथन दिखाया जाता है। ईथन को कुछ दिनों से ऐसे सपने आ रहे थे जिसके अंदर एक लड़की उससे बात करने की कोशिश कर रही है। ईथन उसके पास जाने की कोशिश करता है, लेकिन अंत में आके ये दोनों नहीं मिल पाते हैं। ईथन एक ऐसे शहर में रहता था जहाँ पे ज्यादा फैसिलिटीज नहीं थी, इसी कारण ईथन भी उस शहर को छोड़ना चाहता था। ईथन की मॉम की डेथ के बाद वो अपने फादर के साथ रहता था, लेकिन अभी तक अपनी वाइफ के गम में ईथन के फादर कमरे से बाहर कम निकला करते थे। इसी कारण ईथन का टेक केयर उनकी एक फैमिली फ्रेंड एमा करती थी। ईथन की एक्स गर्लफ्रेंड हमेशा से चाहती थी कि वो ईथन के साथ रिलेशनशिप स्टार्ट कर दे, लेकिन ईथन को इस लड़की में जरा सा भी इंटरेस्ट नहीं था। इस समय क्लास के अंदर काफी सारे रूमर्स चल रहे थे, क्योंकि क्लास को किसी ऐसी लड़की ने ज्वाइन किया था जिसके अंकल अपने घर से कभी बाहर ही नहीं निकलते और इस लड़की की फैमिली को शैतानों से भी जोड़ा जाता है। इस फैमिली का नाम रेवनवुड था, लेकिन ईथन को इन सारी बातों पे बिलीव ही नहीं था। इस लड़की का नाम लेना था, जो कि क्लास में बैठे सभी बच्चों का मुंह बंद करवा देती है। ईथन की क्लास खत्म होने के बाद जब वो घर की तरफ जा रहा था तो काफी तेज बारिश हो रही थी और तभी उसका ध्यान पड़ता है कि आगे जाके एक और गाड़ी रुकी हुई है जो कि लेना की ही है। इस समय ईथन उसे अकेला नहीं छोड़ सकता था, इसी कारण वो लेना को साथ लेके ही घर ड्रॉप करने के लिए जाता है। ईथन जिस सिटी के अंदर रह रहा था उस जगह एक ग्राउंड के अंदर कुछ दिनों से रेगुलर लाइटनिंग आ रही थी। सभी को इसका कारण लेना लग रही थी, क्योंकि जब से वो सिटी में आई है तब से एकदम पर्टिकुलर जगह पे ही थंडर गिर रहा था। लेकिन ईथन सभी को चुप रहने के लिए कहता है और अपनी एक्स गर्लफ्रेंड को भी कहता है कि तुम्हें इस टॉपिक के बारे में बात नहीं करनी चाहिए। अगले दिन जब इन सारे बच्चों की क्लास चल रही थी तो टीचर एक ऐसी बुक लाई थी जिसे कि बैन कर दिया गया था। क्लास के अंदर कुछ ऐसे बच्चे भी थे जिनके पेरेंट्स इस बुक को पढ़ने के लिए मना करते हैं। असल के अंदर ये रेवनवुड की फैमिली पे बनी हुई बुक थी। ये बच्चे बोलते हैं कि हम लोग आस्तिक हैं और हम लोग भगवान की पूजा करते हैं। तभी ये दोनों लड़कियां मिलके भगवान की बातें शुरू कर देती है। लैना इन बातों से काफी ज्यादा परेशान हो जाती है और तभी यहाँ पे एक बड़े से ब्लास्ट के साथ में क्लासरूम के सारे ग्लास टूट जाते हैं। इन लड़कियों का तो शक अब यकीन में बदल जाता है कि ये इंसिडेंट लैना ने ही करवाया, वो भी गुस्से में आके, यानी कि वो एक विच है और उसके पास में मैजिकल पावर्स भी है। ईथन को अभी भी इस बात पे बिलीव नहीं होता कि ये चीज लैना के कारण हुई है। इसी कारण वो लैना से बात करने के लिए उसके घर तक पहुंच जाता है। जब वो घर जाता है तो उसे घर में कोई नहीं दिखाई देता और बाहर गार्डन में उसे लैना दिखाई देती है। इतनी ही देर के अंदर लैना के अंकल मैकन यहाँ पहुँच जाते हैं।
जो कि ईथन का सरनेम सुन के उसे अंदर घर में बुलाते हैं। ईथन को भी इस फैमिली के बारे में जानना था, इसी कारण वो भी अंदर चला जाता है। लेकिन अंदर जाने के बाद में मैकन ईथन से काफी वियर्ड बातें करने लगा और साथ ही साथ फ्यूचर के बारे में भी पूछने लगा। ईथन के ऊपर एक ऐसा स्पेल हुआ था जिससे कि ईथन एक ही मिनट के अंदर अपना पूरा फ्यूचर बता देता है। उस स्पेल से बाहर निकलने के बाद ईथन को अजीब लगने लगता है और वो वहाँ से चला जाता है। ईथन के जाने के बाद मैकन लेना के ऊपर बहुत चिल्लाते हैं कि अगर तुम इस जगह पे रह रही हो तो इसका मतलब ये नहीं है कि तुम दोस्त भी बनाओगी। ईथन लेना के लिए एक पेंडेंट लेकर आया था जो कि उसे इसी घर के आसपास मिला था और वो ये लेना को देने के लिए उसे नीचे बुलाता है। ईथन जैसे ही पेंडेंट लेना के हाथ में देने वाला था तो इन दोनों का हाथ टच होता है। देखते ही देखते ये लोग किसी पास्ट की मेमोरी में चले जाते हैं। इन्हें दिखाई देता है कि किसी वॉर के अंदर ये दोनों साथ में है। ईथन की किसी एक्सीडेंट के कारण मौत हो जाती है और वो लेना से अलग हो जाता है। इस फ्लैशबैक के बाद जब ईथन की आंख खुलती है तो वो सीधा घर में मिलता है। नीचे आके उसे एमा मिलती है और वो एमा से पूछता है कि मैं यहाँ कैसे आया, तो एमा कहती है कि तुम मुझे यहीं सोते हुए ही मिले थे। एमा यहाँ पे ईथन के हाथ में पेंडेंट भी देख लेती है। ईथन ने अब तक ये भी नहीं बताया था कि ये पेंडेंट किसका है और उसे कहाँ मिला, लेकिन एमा कहती है कि इस पेंडेंट को वहीं छोड़ाओ जहाँ से तुम लेके आए हो, जो कि रेवनवुड का घर था। जिसके बाद ईथन लेना से मिलने के लिए वापस से उसके घर जाता है, लेकिन जैसे ही वो दरवाजे से एंटर करता है तो आगे जाने के बाद उसे पता चलता है कि वो दरवाजे से बाहर निकल रहा है। एक के बाद एक उसे इल्यूजन आते ही रहते हैं। कुछ ही देर के अंदर ईथन को पता चलता है कि आसपास की सारी जड़ें मिलके उसे बुरी तरीके से जकड़ रही है और उसके सामने लेना खड़ी थी जो कि उसे आजाद कर देती है। और अब इसके बाद में लेना ईथन को बताना शुरू करती है कि कैसे उसके पास में मैजिकल पावर्स हैं। लेना को बचाने के लिए उसके अंकल ने ये सब किया है। मैकन घर से बाहर जाते हैं तो वो घर के प्रोटेक्शन के लिए ऐसी चीजें करके जाती है। ईथन बड़ा एक्साइटेड था ये पूछने के लिए कि क्या लेना एक विच तो नहीं है। तब लेना बताती है कि हमारी फैमिली बाकी फैमिलियों से कुछ अलग है, हम लोगों में मैजिकल पावर्स हैं और हम लोगों को एस्टर कहा जाता है। ईथन के पूछने पे कि आखिर तुम्हारे पास में किस तरीके के पावर्स हैं, तब वहाँ पे लेना अपने पूरे रूम को आसमान में बदल देती है जिसके ऊपर कई सारी पोयम लिखी हुई थी। तब जाके ईथन को पता चलता है कि लेना कितनी पावरफुल लड़की है। लेना अब ईथन के काफी क्लोज आ चुकी थी क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के ऊपर बिलीव करने लगे थे। लेना ईथन से कहती है कि अगर तुम बुरा नहीं मानो तो मैं कुछ कहना चाहती हूँ। सपने मुझे भी आने लगे थे तुमसे मिलने के कुछ दिन पहले से ही। हम एमा को देखते हैं जो कि मैकन से मिलने के लिए आई थी। मैकन यहाँ पे पहले से ही था। एमा मैकन को कहती है कि तुम्हें इस लड़की को यहाँ नहीं लेके आना चाहिए। तब मैकन बताता है कि इसके पीछे कोई बुरा साया लगा हुआ है जो कि इसका पीछा नहीं छोड़ रहा है। मुझे लगा था यहाँ आने के बाद सारी चीजें सही हो जाएगी और ये साया सारा का है। सारा फाइन असल के अंदर लेना की माँ थी और ये पेंडेंट इनका great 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 grand mother का था। अगले सीन में हम कॉलेज की असेंबली के अंदर देखते हैं कि काफी सारे लोग एक साथ बैठे हैं जो कि चाहते थे कि लेना को इस कॉलेज से निकाल दिया जाए, लेकिन तभी यहाँ पे मैकन पहुंच जाता है और बताने लगता है कि कैसे ये पूरा शहर रेवनवुड की प्रॉपर्टी के अंदर आता है। इस शहर के 70% की सारी प्रॉपर्टीज रेवनवुड की है और अभी ये लोग जिस स्कूल में बैठे हैं ये भी रेवनवुड की है। तो क्या हो अगर ये वापस अपनी चीजों को ले ले? इसका मतलब है कि लेना ये स्कूल छोड़ के बिल्कुल नहीं जाएगी। और जो इंसिडेंट क्लासरूम में हुआ था उसका रीजन वेदर डिपार्टमेंट पहले ही दे चुका है।
कि पास ही के एक तट के ऊपर काफी तेज स्ट्रोम आया था, इसी के कारण क्लासरूम के ग्लासेस भी टूट गई थी। इसी के साथ हम एक रिडले नाम की लड़की को देखते हैं जो कि लेना की बहन थी। वो ईथन की स्कूल में आई थी उससे मिलने के लिए और साथ ही साथ उसे घर के डिनर पे इनवाइट करने के लिए। ईथन जब रेडली के साथ में घर पहुंचता है तो इस समय ईथन के ऊपर भी एक स्पेल पड़ा हुआ था। रेडली ने उसे पूरी तरीके से चुप कर दिया था, इसी कारण ईथन कुछ भी नहीं बोल पाता। घर में एंटर करते ही कोई भी रेडली को यहाँ पे एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था क्योंकि उसके पास में बुरी शक्तियाँ थी, उसने बुरी शक्तियों को चुना था। अब गाइस यहाँ पे एक कंसेप्ट ये है कि इन सारे एस्टर्स के अंदर 16 साल की लड़की का बर्थडे होने के साथ में ही लड़की को अपनी शक्तियों को चुनना होता है, जैसा कि उसका नेचर है। अगर वो लड़की अच्छी होगी तो उसे अच्छी शक्तियाँ मिलेगी और अगर वो बुरी शक्ति यानी कि बुरा मन रखती होगी तो उसे बुरी शक्तियाँ मिलेगी। रेडली बुरी शक्तियों वाली थी और अभी तक लेना का सिक्सटीन बर्थडे नहीं आया था। रेडली यहाँ पे लेना को प्रवोक करने लगती है। अब तक भी लेना कुछ नहीं बोल रही थी, लेकिन कुछ ही देर के अंदर लेना को इतना ज्यादा गुस्सा आता है कि उसकी पावर्स कंट्रोल नहीं हो पाती और वो पूरी डाइनिंग टेबल गोल गोल घूमने लगती है। लेना रेडली को उस घर से बाहर निकाल देती है और उसके बाद हर एक चीज शांत हो जाती है। लेकिन अब तक ईथन की हालत खराब थी ये सारी चीजें देख के और वो वहीं पे बेहोश हो जाता है। लेना उसे संभालती है और अपने एक भाई की मदद से उसे रूम में लेके जाती है, जिसके बाद हम एमा, ईथन, लेना और मैकन को देखते हैं। ये लोग मिलके इन बच्चों को बताते हैं कि ये जो कर्ज मिला है वो तुम्हारी great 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 grand mother को मिला है, क्योंकि उन्होंने सेकेंड वर्ल्ड वॉर के अंदर किसी ह्यूमन से प्यार किया था जो कि हमारी कम्युनिटी को करना मना था। उसके बाद उन्होंने एक ऐसा स्पेल पढ़ा जो कि किसी को भी नहीं पढ़ना चाहिए था। उस फॉरबिडन स्पेल के कारण उनकी अच्छी शक्तियां निकल के बुरी शक्तियों में बदल गई और वो ही कर्ज आगे से आगे चलता रहा। इसी कारण मैकन ईथन को बोलता है कि लेना तुम्हारे साथ नहीं रह सकती है, ये हमारा फैमिली कर्ज है, इससे अच्छा यही होगा कि तुम उससे दूर रहो क्योंकि इस कर्ज को तोड़ने का कोई तरीका नहीं है। इसी के साथ हम एक बार और देखते हैं जब लेना का बर्थडे धीरे धीरे नजदीक आने वाला था। लेना को लग रहा था कि उसे काली शक्तियां मिलेगी। हर कोई लेना के पास में खड़ा था एक बड़ा सा पावरफुल सर्कल बना के, लेकिन तब तक वहाँ पे ईथन पहुंच चुका था और उस घर के अंदर जाने के बावजूद भी वो पावर सर्कल को तोड़ के लेना तक पहुंच गया था। किसी को बिलीव नहीं होता कि उस पावर सर्कल को आखिर कैसे तोड़ा गया, जबकि कोई ह्यूमन उसे नहीं तोड़ सकता। और अब ईथन अपने साथ में लेना को लेकर आता है उस कर्ज को तोड़ने का कोई सॉल्यूशन ढूंढने के लिए एमा के पास में। इनको लगा था कि एमा को ये कर्ज तोड़ने के बारे में जरूर कुछ पता होगा। तब एमा इन दोनों को अपने साथ एक सीक्रेट लाइब्रेरी में लेके आती है जहाँ पे इंसानों का आना मना था। एमा एक ऐसी लेडी थी जो कि आस्तिकों की तरफ से इस पूरी लाइब्रेरी को चलाने का काम करती थी। असल के अंदर आते तो इसमें एस्टर ही थे, लेकिन ये जिम्मेदारी काम फिर भी एमा को ही दिया गया था। एमा एक स्पेल पढ़ने लगती है, जिसके बाद एक दरवाजा खुलता है। इसके अंदर एक बुक रखी थी, लेकिन वो पूरी तरीके से खाली थी। उस बुक के अंदर तभी अक्षर आते जब उसे लेना पढ़ना शुरू करती। लेना जैसे जैसे पढ़ती जाती वैसे वैसे इस बुक्स के अंदर वर्ड्स आते जाते।
एक हफ्ते तक लेना उस बुक को पढ़ती ही जा रही थी, लेकिन उसे इस कर्ज तोड़ने के बारे में कुछ पता नहीं चल रहा था। एक दिन ईथन यहाँ पे एमा से मैकन और उसकी माँ के बारे में पूछता है। तब एमा यहाँ पे मैकन और ईथन की माँ के बारे में बताती है कि कैसे वो दोनों एक दूसरे को पसंद करते थे, कि कैसे मैकन ईथन की माँ को पसंद करता था, लेकिन ईथन की माँ ईथन के फादर को ही पसंद करती थी। एक दिन लेना ईथन को लाइब्रेरी से घर भेज देती है क्योंकि उसे इस कर्ज को तोड़ने का सॉल्यूशन मिल चुका था। वो बस रोती रहती है और एमा के आने पे बताती है कि इसका सॉल्यूशन क्या है। सॉल्यूशन के अंदर लिखा था कि अगर इस कर्ज को तोड़ना है तो तुम्हें उस इंसान को मारना पड़ेगा जिसे तुम सबसे ज्यादा प्यार करते हो। तब लेना रोते हुए एमा को बोलती है कि कुछ भी हो जाए लेकिन वो ईथन को कुछ नुकसान नहीं पहुंचाएगी, फिर चाहे कुछ भी हो जाए। जिसके बाद लेना और ईथन मिलते हैं। ये डेट अब तक की इनकी सबसे ब्यूटीफुल डेट थी, जहाँ पे स्नोफॉल भी हो रहा था। ईथन को बताया जाता है कि इस कर्ज को तोड़ने का सॉल्यूशन मिल गया है, बस ज्यादा कुछ नहीं, थोड़े बहुत रिचुअल्स पूरे करने हैं। नेक्स्ट मॉर्निंग एमा यहाँ पे ईथन को कहती है कि आज रात तुम्हें शायद लेना को घर पे बुलाना चाहिए डिनर के लिए। तब ईथन कहता है कि लेना वो रेवनवुड वाली लड़की, उसे तो मैं जानता भी नहीं हूँ अच्छे से। और इसी टाइम पे एमा को समझ में आ जाता है कि कर्ज तोड़ने के लिए लेना ने ईथन की सारी मेमोरीज को वैनिश कर दिया है। जरूरी नहीं है कि अपने प्यार करने वाले इंसान को मारना ही कर्ज को अपोजिट करना हो, वो उसे हर्ट करके भी ऐसा कर सकती थी। और अब ईथन के पास में लेना की कोई मेमोरी नहीं थी। इस बात को अब तक छह महीने गुजर चुके थे। इस बीच के अंदर सेरा और साथ ही में रेडली चाहती थी कि लेना काली शक्तियों को चुने और वो कर्ज के होने का भी इंतजार कर रही थी। इसी के कारण रेडली ने जाके ईथन के दोस्त पे एक स्पेल किया था। ईथन के स्कूल के अंदर एक प्ले होना था जिसके अंदर ईथन और उसका दोस्त आपस में खेलने लगते हैं और बाय चांस ये लोग एक दूसरे के ऊपर शूट करते हैं। ईथन के दोस्त के गन के अंदर असली बुलेट्स थी और वहीं पे ईथन मरने लग जाता है। इसी सेम टाइम पे लेना का आज सिक्सटीन्थ बर्थडे था और सिक्सटीन बर्थडे पे उसके रिचुअल्स भी चल रहे थे, उसकी अच्छी और बुरी शक्तियों में से किसी एक को चुनने का। लेना को पता चलता है कि ईथन किसी मुसीबत में है। लेना जब यहाँ पे भाग के आती है तो उसे ईथन मरा हुआ दिखाई देता है और तभी वो काली शक्तियों को चुनना शुरू करती है। इस टाइम पे सेराफाइन और रिडली भी यहाँ पे पहुंच चुकी थी। यहाँ पे अब चांद के आने के बाद लेना के पास अपनी शक्तियाँ आने लगती है। लेना को ये भी पता चल गया था कि ये सारा किया धरा सेराफाइन और उसकी बहन रिडली का ही था। इसी कारण वो उन दोनों के ऊपर भी अटैक करने वाली थी, क्योंकि अब तक की सबसे बुरी शक्तियों के अंदर लेना ही सबसे ज्यादा पावरफुल थी। लेकिन रिडली अपनी बहन को बहन बहन कह के वहाँ से भाग जाती है कि मेरा इसमें कोई दोष नहीं था, जो भी किया था हमारी माँ ने किया था। लेना इतनी ज्यादा गुस्से में थी कि वो साराफाइन की शक्तियों को बाहर निकाल के उसे खत्म कर देती है। लेकिन जो ईथन की बॉडी पड़ी थी असल के अंदर वो ईथन की नहीं थी, बल्कि उसके अंकल मैकन की थी। मैकन ने ऐसा सिर्फ और सिर्फ कर्ज तोड़ने के लिए किया था। लेना अपने अंकल से भी बहुत प्यार करती थी, इसी कारण मैकन ने खुद को सेक्रीफाइस किया उस कर्ज को तोड़ने के लिए। लेकिन अब लेना के पास में दोनों तरह की, की शक्तियाँ थी, अच्छी और बुरी दोनों। जिसके बाद हम ईथन को देखते हैं जो कि अपनी लाइफ बहुत ही सेफली और अच्छे से गुजार रहा था। वो अपने स्कूल ग्रुप के साथ न्यूयॉर्क भी जाने वाला था। वो जाने से पहले एमा से आके मिलता है। अभी तक भी लेना के स्पेल के कारण ईथन को कुछ भी याद नहीं आया, लेकिन लेना हमेशा उसे देखा करती थी। जाने से पहले वो लेना को देखता है और वो वही बुक पढ़ रही थी जिसके ऊपर इन दोनों ने डिस्कशन भी किया था और वो लेना से जाते हुए बात भी करता है, जिसके कुछ टाइम बाद ईथन इस सिटी से जाने वाला था तो उसे यहाँ पे एक स्टार्टिंग बोर्ड मिलता है जो कि लेना के कारण बुरी तरीके से जल गया था। देखते ही देखते ईथन को सारी पुरानी बातें याद आ जाती है और तभी वो गाड़ी से बाहर निकल के लेना का नाम जोर जोर से चिल्लाने लगता है। इसी के साथ लेना, जो कि आधी बुरी और आधी अच्छी शक्तियों के बीच में झूल रही थी, वो अब पूरी तरीके से अच्छी शक्तियों में बदल गई थी। ये गाइस आपको उसकी आंखें देख के नोटिस हो जाएंगी। और इसी के साथ गाइस ये शानदार मूवी यहीं पे खत्म होती है। तो आप सभी लोगों को ये मूवी कैसी लगी मुझे जरूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगली मूवी में, तब तक के लिए टाटा।